हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर बत्तीस करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और विषय है गणित। ये worksheet second February two thousand twenty one की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट त्रिभुज के गुण। त्रिभुज के एक शीर्ष को उसकी सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु से मिलाने वाले रेखाखंड को माध्यिका कहते हैं। क्या देखो किस तरह से बेटा, यहाँ पे हम आपको समझाते हैं कहाँ पे देखो किस तरह से, एक सेकेंड बेटा, देखो क्या कहा गया है कि त्रिभुज है, जैसे कि ये त्रिभुज दिया गया है और त्रिभुज की सम्मुख भुजा से कोई इस तरह से कोई माप काटा जाए, जैसे कि यहाँ से यहाँ सम्मुख सामने वाली भुजा से इस तरह से कोई भी काट काटा जाए और जो सामने वाली रेखा को मिलाए, त्रिभुज के एक शीर्ष से, ये इसका शीर्ष है, शीर्ष से सम्मुख भुजा पर के मध्य बिंदु को मिलाने वाले रेखाखंड को हम क्या कहते हैं, माध्यिका। तो हम इसे यहाँ पे क्या लिखेंगे, माध्यिका। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट क्या कहा गया है, त्रिभुज के एक शीर्ष से उसकी सम्मुख भुजा पर खींचे गए लंब को, लंब मतलब कि नब्बे डिग्री का एंगल, इस तरह से, इस लंब को क्या कहते हैं, इस लंब को कहते हैं शीर्ष लंब। इसको क्या कहा जाता है, शीर्ष लंब। देखो दोनों चीजें समझो कि अगर इस तरह से शीर्ष से कहीं पे भी रेखा खींची जाए तो उसे हम माध्यिका कहते हैं, और यहीं शीर्ष से नब्बे डिग्री का एंगल बना लंब खींचा गया तो उसे हम कहते हैं शीर्ष लंब। ठीक है, एक बार फिर यहाँ पे देखते हैं, हम यहाँ पे लिखेंगे माध्यिका, ठीक है, और यहाँ पे हम लिखेंगे शीर्ष लंब। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है बेटा, त्रिभुज की दो भुजाओं की मापों का योग तीसरी भुजा की माप से, जैसे कि ये देखो त्रिभुज की जो दो भुजाएं, एक ये भुजा और ये भुजा, इनके मापों का योग इस भुजा से ज्यादा होगा तो क्या होता है, से ज्यादा या अधिक लिख देंगे हम, यहाँ लिख देंगे अधिक होता है। ठीक है, मान लो ये पांच है, ये चार है, तो इसका जो इसको हम लिख देते हैं सेवन। तो देखो पांच और चार, पांच और चार कितने हुए, नौ। तो इन दोनों का, इन दोनों भुजाओं का, कौन सी भुजा कहा जा रही है, इन दोनों भुजाओं का योग तीसरी भुजा से ज्यादा होता है। ठीक है, त्रिभुज की कोई दो भुजाओं के मापों का अंतर, अब इनके मापों का अंतर मतलब पांच माइनस चार, मापों का अंतर तीसरी भुजा से कम होता है, यहाँ पे हम लिख देंगे कम होता है। ठीक है बेटा, समझना जरूरी है क्या कहा जा रहा है कि यहाँ पे कहा त्रिभुज जब बनता है ना तो उसकी दो भुजाओं का, जैसे कि ये ए है और बी है, जो ए प्लस बी जो होगा वो क्या होगा, तीसरी भुजा सी से क्या होगा, बड़ा होगा। बस इस फॉर्मूले को समझ लो कि ए प्लस बी हमेशा सी से क्या होगा, ज्यादा होगा। जैसे कि हमने देखा चार प्लस पांच का योग कितना है, नौ है, और ये वाली भुजा कितनी है, सात। ठीक है, पाइथागोरस गुण केवल डैश त्रिभुज में दिखाई देता है। तो पाइथागोरस गुण अभी हम समझेंगे क्या होता है, यही वाला फॉर्मूला होता है पाइथागोरस में, अभी हम समझेंगे कि ए की स्क्वायर प्लस बी की स्क्वायर इक्वल होता है सी की स्क्वायर, उसे हम समझेंगे। तो पाइथागोरस गुण जो है वो किस में होता है, समकोण त्रिभुज में। किस में होता है, समकोण त्रिभुज में होता है।
तो ये थे फिलिंग the blanks. तो अब हम करते हैं नेक्स्ट। देखिए क्या कहा गया है, क्वेश्चन को समझते हैं। देखो क्या कहा गया है, कागज की किस पट्टियां निम्न दिए गए निर्देशों के अनुसार काटिए। दो पट्टियां छः सेंटीमीटर की, चार पट्टियां सात सेंटीमीटर की, छः पट्टियां आठ सेंटीमीटर की, दो पट्टियां नौ सेंटीमीटर की, दो पट्टियां दस सेंटीमीटर की, एक एक सेंटीमीटर की, दो पंद्रह पट्टियां और दो सत्रह सेंटीमीटर की पट्टियां आपको काटनी है। देखो कहा क्या गया कि हमें यहाँ पर ये बात देखनी है, बस एक बात का ध्यान रखिए कि त्रिभुज में जब कहा जाता है कि त्रिभुज किस तरह बनता है, तो त्रिभुज के बनाने का एक ही रूल है कि जब इसकी सामने वाली, जैसे कि ये देखो ये दो भुजाएं यहाँ पे आप समझ लो, उसके बाद आपके क्वेश्चन करने सॉल्व हो जाएंगे। ये माना ए है, ये और सी बी है, और ये क्या होता है सी। तो अगर त्रिभुज की दो भुजाएं, ये जो दो भुजाएं दी गई है, इनका योग मतलब कि पाँच और चार, पाँच और चार का जो योग है सामने वाली सी भुजा से क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, तभी वो त्रिभुज बन पाता है। तो हम देखते हैं चार और पाँच का योग कितना आता है, नौ आता है, जो कि सात से ज़्यादा है। इस प्रकार ये त्रिभुज बन सकता है। तो हमें यहाँ पे यही बताना है, इस बात को आप समझ लीजिए कि दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से अगर ज़्यादा है, इन दोनों भुजाओं का योग क्या है, तीसरी भुजा से ज़्यादा है, तो ये त्रिभुज बन सकता है। तो हमें यहाँ पे यही बताना है कि क्या ये त्रिभुज बन सकते हैं या ये त्रिभुज नहीं बन सकते हैं, ठीक है। और ये किस प्रकार के त्रिभुज होंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं, हम फर्स्ट करते हैं सात प्लस नौ प्लस आठ, तो क्या ये त्रिभुज बन सकता है बेटा? तो हम यहाँ पे लिखेंगे, बताइए त्रिभुज बन सकता है? हाँ, ये त्रिभुज बन सकता है, हम इसे सोल्व भी कर सकते हैं। दो छोटी भुजाएं ले लीजिए, हम लिख लेते हैं सिक्स प्लस सेवन कितना है, नौ से बड़ा होगा। एक सेकेंड, सिक्स प्लस सेवन नौ से बड़ा होगा ना, देखो समझो इसको, सिक्स प्लस सेवन क्या है, नाइन से बड़ा है ना बेटा, तो ये त्रिभुज कैसा हो जाएगा, हाँ ये त्रिभुज बन सकता है। आप लिखेंगे हाँ। यहाँ पे ये होता है कि दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होना चाहिए, ठीक है, तो ये त्रिभुज बन सकता है। और ये त्रिभुज कैसा होगा, विषम बाहु, इसे हम क्या कहेंगे, क्योंकि तीनों भुजाओं का योग जो है वो क्या है, अलग है, तो हम लिखेंगे विषम बाहु, ठीक है। थोड़ा ध्यान से बेटा समझ के करो। दूसरा देखते हैं हम, फिर दो छोटी भुजा लेते हैं, सिक्स प्लस एट क्या टेन से बड़ा है, तो हाँ ये त्रिभुज भी बन सकता है। और ये त्रिभुज कौन सा होगा, समकोण त्रिभुज। अभी कैसे हम आगे इसको पाइथागोरस उससे समझेंगे, ये कैसा त्रिभुज होगा, समकोण त्रिभुज। उसके बाद फिर देखिए हम लिखते हैं सात प्लस सात क्या दस से बड़ा है, तो हम लिखेंगे हाँ, ये भी क्या हो जाएगा, हाँ ये त्रिभुज बन सकता है। और क्यों बन सकता है ये त्रिभुज, क्यों, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, दो भुजाओं का योग तीसरे योग से क्या है, बड़ा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे ये त्रिभुज कौन सा होगा, ये होगा समद्विबाहु। देखो दो भुजाएं बराबर है ना, तो हम लिखेंगे समद्विबाहु त्रिभुज। ये कौन सा त्रिभुज हो जाएगा, समद्विबाहु त्रिभुज। उसके बाद तीसरा देखिए आठ पंद्रह और सत्रह, तो आठ प्लस पंद्रह सत्रह से क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, तो हाँ ये त्रिभुज भी बन सकता है। और ये त्रिभुज भी कौन सा त्रिभुज होगा, समकोण त्रिभुज। ये भी कैसा त्रिभुज होगा, समकोण त्रिभुज। देखो इसे समझो बेटा क्या कहा जा रहा है, ठीक है।
उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, नौ प्लस ग्यारह प्लस सत्रह। तो हम लिखते हैं नौ प्लस ग्यारह क्या है, सत्रह से ज़्यादा है। नौ प्लस ग्यारह कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा, सॉरी कितना हो जाएगा, नौ ग्यारह बीस हो जाएगा। तो ये क्या है, ये भी क्या बन सकता है, त्रिभुज बन सकता है। और ये कैसा त्रिभुज होगा, ये भी विषमबाहु। विषमबाहु मतलब जिसकी एक भी भुजा बराबर ना हो, तीनों भुजाएं क्या हो, अलग अलग हो। अच्छा अब हम देखते हैं, देखो सिक्स प्लस सेवन क्या पंद्रह से बड़ी है, छः और सात कितने हो जाएंगे, फोर्टीन थर्टीन हो जाएंगे ना। लेकिन यहाँ पे क्या है, पंद्रह बड़ा है, तो ये वाला त्रिभुज नहीं बन सकता, ये जो त्रिभुज है वो नहीं बन सकता। हम लिख देंगे कि नहीं बन सकता। समझ में आया क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे क्या है, छः और सात का जब हमने योग किया, दो भुजाओं का योग किया, तो वो तीसरी भुजा से क्या है, छोटा है, इसलिए त्रिभुज नहीं बन सकता। नेक्स्ट देखो यहाँ पे करते हैं हम आठ प्लस आठ कितना होगा, सिक्सटीन होगा, जो कि क्या है, आठ से बड़ा है। तो हाँ ये भी त्रिभुज बन सकता है। और ये कैसा होगा, ये कैसा त्रिभुज होगा, ये समबाहु त्रिभुज, तीनों भुजाएं बराबर है ना, तो हम यहाँ पे लिखेंगे समबाहु त्रिभुज। देखो ध्यान से समझना है बेटा इस चीज़ को, जो यहाँ कही गई है ना बेटा, इस चीज़ को आप ध्यान से समझिएगा। जो ये वाली बात है कि दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा, दो छोटी भुजा ले लीजिए, जो भी दो छोटी भुजा दिखे, दो छोटी भुजाओं का योग तीसरी भुजा से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, तब वो त्रिभुज बन सकता है। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से आप करेंगे बेटा, समझ कर करेंगे। और जैसे वहाँ पे कहा है कि माप करके आप पट्टी काट कर बनाइए, वो आपकी मर्जी है, बट आप इस तरह से मेथड से करेंगे तो आपका क्वेश्चन है वो सोल्व हो जाएगा। तो इसे ध्यान से करिएगा, ठीक है स्टूडेंट। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। देखिए अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहता है बेटा, ये सब आपने कर लिया है, अब नेक्स्ट करवाते हैं, ठीक है। देखो नेक्स्ट में क्या कहता है, अब जितने भी त्रिभुज आपने बनाए हैं उन सभी के माध्यिका और शीर्ष लंब खींचे। तो जैसे कि आप एक काम भी कर सकते हैं, फर्स्ट तो ये फॉर्मूला लिखते रहिएगा साथ साथ में, और साथ साथ में स्केल के थ्रू ये बनाते भी रहिएगा कि सिक्स सेंटीमीटर ले लिया, टेन सेंटीमीटर ले लिया, ये एट सेंटीमीटर ले लिया और ये टेन सेंटीमीटर ले लिया। तो इस तरह से आप बना भी सकते हैं। तो अब वो देखो क्या कह रहा है कि जैसे मान लो ये आपने एक त्रिभुज बनाया, थर्ड क्वेश्चन में क्या कहता है कि मानो ये आपने एक त्रिभुज बनाया जो उसमें दिया गया है, अब आपको इसमें माध्यिका और लंब खींचना है। तो माध्यिका देखो क्या हो जाएगी, जैसे कि मानो ये त्रिभुज है, एक सेकेंड हम इसे थोड़ा सा ऊपर बनाते हैं। देखो ये हमने एक त्रिभुज लिया, अब हमने इसको लेबलिंग कर दी ए बी सी, तो ये हमारा त्रिभुज हो गया। अब हम इसमें माध्यिका देखो क्या हो जाएगी, इस शीर्ष, ये कौन सा बिंदु है, शीर्ष बिंदु, इससे इस तरह कोई भी लाइन खींची जाएगी तो ये क्या हो जाएगी, माध्यिका, ये क्या हो जाएगी, माध्यिका। अब जैसे कि हम यहाँ पे लिख देते हैं E F G H I, तो ये सब क्या हो जाएंगी, A D A F A G A H A I, ये सब क्या हो जाएंगी, माध्यिका हो जाएंगी। अगर हम लंब की बात करते हैं तो देखो यहाँ पे इसके बीचों बीच से जब नब्बे डिग्री का एंगल बनेगा तो ये क्या होगा, इसका लंब होगा, ये क्या होगा, इसका शीर्ष लंब, इसे हम ले लेते हैं पी नाम। तो ए पी क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा, और बाकी सब क्या हो जाएंगे, इसकी माध्यिका हो जाएंगे। समझ में आया? जब नब्बे डिग्री का एंगल बनता है शीर्ष से तो उसे हम कहते हैं शीर्ष लंब, और उसके अलावा जो आप सामने जितनी रेखा, सामने जो रेखा दी गई है उस पर लाइन जाती है उसे हम क्या कहते हैं, माध्यिका। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो क्या कहा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा।
सारणी द्वारा बताइए कि आपको कि, कितने समकोण त्रिभुज प्राप्त हुए। इन समकोण त्रिभुज को पाइथागोरस गुण की सत्यता की जांच कीजिए। तो हमने देखे थे दो त्रिभुज, एक इस पे टिक लगाया था हमने और एक हमने लगाया था इस पे। तो आइए जांच करते हैं कि क्या ये जो त्रिभुज है वो पाइथागोरस जो गुण है उसको किस उसको फॉलो करते हैं या नहीं। तो इसके लिए देखो यहाँ पे हम एक बार त्रिभुज बनाते हैं बेटा, और हम लिख लेते हैं ये है सिक्स सेंटीमीटर, ये है एट सेंटीमीटर और ये है टेन सेंटीमीटर। ये हमने अपने आइडिया से लगा लिया। अब देखते हैं पाइथागोरस क्या होता है। इस लाइन को हमने मान लिया, ये कौन सी लाइन है, इसको हमने माना ये ए है, ये बी है और सी है। तो पाइथागोरस रूल क्या कहता है बेटा, पाइथागोरस रूल कहता है कि ए की स्क्वायर, देखो आधार की स्क्वायर प्लस लंब की स्क्वायर, लंब ये है लंब की स्क्वायर किसके बराबर होता है, इसको हम कहते हैं कर्ण, तो सी की स्क्वायर के बराबर होता है। यहाँ पे लिखेंगे आधार, ये क्या है आधार, यहाँ पे लिख दीजिएगा आधार की स्क्वायर प्लस लंब की स्क्वायर, लंब की स्क्वायर किसके बराबर होता है, कर्ण के बराबर, जो सामने वाली भुजा होती है कर्ण, इसके बराबर होता है। अगर इस रूल को फॉलो करता है इसका मतलब पाइथागोरस रूल चल रहा है यहाँ पे। तो हम देखते हैं आधार कितना है सिक्स की स्क्वायर, हमारा लंब कितना है आठ की स्क्वायर और कर्ण कितना है दस की स्क्वायर। तो ये कितना हो गया छत्तीस, ये कितना हो गया चौंसठ और ये कितना हो गया सौ। तो ये देखो इन दोनों का टोटल कितना आया सौ और इन दोनों का टोटल कितना आया सौ। तो यस, ये क्या है, पाइथागोरस रूल को फॉलो करता है। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है बेटा, ये जो अब यहाँ पे दिया गया है हमारा इस पाइथागोरस रूल के अकॉर्डिंग, ठीक है, जो हमने ये बनाया था। अब हम देखते हैं नेक्स्ट त्रिभुज। देखो नेक्स्ट जो हमने लिया है क्या वो भी पाइथागोरस को, हमने उसको कहा था ना कि समकोण त्रिभुज है, तो अब हम उसको प्रूव कर रहे हैं कि क्या वो समकोण त्रिभुज है। अब हम करते हैं नेक्स्ट, ये आपका हो गया होगा क्वेश्चन। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में देखो हमने इसी तरह फिर एक त्रिभुज लिया, रफली त्रिभुज लेना है, यहाँ पे मापना नहीं है। अब हमने लिया, यहाँ पे हमने लिया एट सेंटीमीटर, यहाँ हमने लिया पंद्रह सेंटीमीटर और यहाँ पे हमने लिख दिया सत्रह सेंटीमीटर। कर्ण की जो लंबाई होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। तो ये हमारा आधार हो गया, ये हमारा लंब हो गया और ये हमारा कर्ण हो गया। तो हम यहाँ पे लिखते हैं, आओ लिखते हैं आधार की स्क्वायर प्लस लंब की स्क्वायर इक्वल किसके होता है, कर्ण की स्क्वायर से। क्या कहा जाता है, कर्ण की स्क्वायर के। तो आधार कितना है आठ की स्क्वायर, ठीक है, प्लस पंद्रह की स्क्वायर इक्वल किसके होगा, सत्रह की स्क्वायर के, ठीक है। अब आठ की स्क्वायर चौंसठ, पंद्रह की स्क्वायर दो सौ पच्चीस और सत्रह की स्क्वायर टू एट नाइन। तो ये कितना हुआ टू एट नाइन इक्वल किसके होगा टू एट नाइन। तो ये क्या है, हमें यहाँ प्रूफ दे रहा है, प्रूफ कर रहा है कि ये जो दोनों भुजाओं का योग है वो तीसरी भुजा इनके वर्ग का, जैसे कि आधार के वर्ग का और लंब के वर्ग का योग किसके बराबर होता है, कर्ण के योग के बराबर। और जब अभी मैं पहले समझा रही थी त्रिभुज कब बनता है, उसमें था कि इन दोनों भुजाओं का वहां पे स्क्वायर है या वर्ग की बात हमने नहीं की थी, ये बात ध्यान रखिए। पाइथागोरस जो गुण है उसमें ये कहता है कि इन दोनों के वर्ग का, देखो ऊपर दो लगाया गया ना, वर्ग का योग किसके बराबर होता है, तीसरी भुजा के कर्ण के वर्ग के बराबर। यहाँ पे कर्ण याद करेंगे आप, ये आधार है, ये लंब है और ये कर्ण है। तो बेटा आज की जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होते हैं, थोड़ी और पाइथागोरस के जो क्वेश्चन है वो सॉल्व किए अपनी एन सी ई आर टी के साथ। तो वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।